hello student, कैसे हो आप लोग। स्टूडेंट, आज का ये video class 12 history यानी इतिहास के जितने भी स्टूडेंट इस बार board exam में पेपर देने वाले हैं, तो हम उन स्टूडेंट के लिए हर साल board में आने वाले महत्वपूर्ण बहुविकल्पीय प्रश्न लेकर आए हैं, जो कि board exam में हर साल पूछे जाते हैं और ये पूरे किताब से आपके लिए गए प्रश्न हैं। तो अभी से इन सभी प्रश्नों को आप तैयार कर लीजिए, क्योंकि board exam में यही सब आपका प्रश्न आएगा जो कि पूरी किताब से लिया गया है। और आज का ये video history के जितने भी स्टूडेंट हैं उनके लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो चलिए शुरू करते हैं, एक एक प्रश्न को आंसर के साथ में बताते हैं बिना कुछ देरी के। पहला प्रश्न है History का, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि लोथल स्थित है किस क्षेत्र में है ज़्यादा, पंजाब में है, गुजरात में है, राजस्थान में है या हरियाणा में है। तो बताइए इनमें से लोथल जो स्थित है कहाँ पर है। तो सभी को पता होगा, हमने बताया इस क्वेश्चन का जिक्र काफ़ी बार हमने किया अपनी video में। तो इनमें से आपका बी हो जाएगा, गुजरात हो जाएगा राइट आंसर, जो कि लोथल स्थित है, याद रखिएगा। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन देखते हैं। यदि आप क्वेश्चन का आंसर जानते हैं तो बिना हिचकिचाए आप हमें बता सकते हैं, क्योंकि सारा क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, board exam से संबंधित है। यदि आप सारे क्वेश्चन का आंसर जानते हैं तो आप इसको टेस्ट के रूप में भी ले सकते हैं सारा क्वेश्चन। दूसरा प्रश्न क्या पूछा गया है कि सिंधु सभ्यता में शिल्पकला में सर्वोत्कृष्ट धातु कांसे की नर्तकी मूर्ति कहाँ से मिलती है? हड़प्पा में मिलती है, मोहनजोदड़ो में, भगला क्या है, भगवानपुरा या हुलास में। तो जो इसमें दूसरा प्रश्न पूछा गया है इसका आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा, मोहनजोदड़ो हो जाएगा राइट आंसर। सारे क्वेश्चंस को हमने कवर किया है History का, क्योंकि History का आपका जो पेपर है बहुत ही नज़दीक है, तो इसी में तैयारी आपको बहुत ही अच्छे से करनी पड़ेगी ताकि आप board exam में 100 में से 100 लेकर आ पाएँ। तीसरा प्रश्न देखिए क्या है, निम्नलिखित में से किसके अभिलेखों में राजा को देवता का प्रिय बताया गया है? जो अभिलेखों है, किसके अभिलेखों में जो राजा है देवता का प्रिय बताया गया है, अशोक के या चंद्रगुप्त मौर्य, कुमारगुप्त या पुष्यमित्र। तो यहाँ पर तीसरा प्रश्न जो है इनमें से आपका ए हो जाएगा राइट आंसर, जो कि तीसरे का आपका ए सही विकल्प हो जाएगा। सारे क्वेश्चंस को यदि आप लिखना चाहें तो लिख सकते हैं, नहीं तो आप ऐसे ही आंसर देकर आप हमें कमेंट में बताइएगा, क्योंकि सारा क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। टेस्ट भी आप एक प्रकार से इन क्वेश्चंस को टेस्ट के रूप में भी ले सकते हैं। आपने जितने भी अभी तक तैयारी की है History में, इन सारे क्वेश्चंस को आप कवर कर सकते हैं। उसके बाद में देखिए चार नंबर प्रश्न क्या दिया हुआ है कि निम्नलिखित में कौन सा यूनानी दूत सेल्यूकस, क्या है, यूनानी जो दूत है सेल्यूकस द्वारा चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में भेजा गया था। तो यहाँ पर जो चौथा प्रश्न स्टूडेंट राइट आंसर बताइएगा लास्ट में हमें कमेंट में। तो इनमें से आपका बी हो जाएगा, मेगास्थनीज हो जाएंगे, बिल्कुल सही विकल्प, जो कि चौथे का बी राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखते हैं क्या है, पांचवा प्रश्न देखिए क्या आपकी स्क्रीन पर, जेम्स प्रिंसेप ने अशोक को उसके उपनाम प्रियदर्शी से कब पहचाना? 1835 ईस्वी में, 1836 ईस्वी में, सी 1837 ईस्वी में या डी 1838 ईस्वी में। चार विकल्प दिए हुए आपकी स्क्रीन पर, इनमें से आपका राइट आंसर हो जाएगा सी हो जाएगा, 1837 ईस्वी, पांचवे का सी राइट आंसर हो जाएगा।
अगला देखते हैं क्या है, सारा क्वेश्चंस का आंसर आपको पता है तो कमेंट में जरूर बताइएगा। सारे को आप कैलकुलेट करते चलिएगा, एक एक को मत बताइएगा। लास्ट में जितना भी मैं क्वेश्चन बताऊंगा इतने में से आप बताइएगा कि सर हमारा इतना सही गया है इतने में से, तो उसी के हिसाब से आपकी तैयारी जो और भी ज़बरदस्त कराएंगे। तो छः नंबर जो प्रश्न देखिए, प्राचीन काल में कितने प्रकार के विवाह का उल्लेख हुआ है। प्राचीन काल की बात हो रही है तो कितने प्रकार का जो विवाह है इसका उल्लेख हुआ है, तो इनमें से आपका आठ प्रकार के विवाह उल्लेख हुआ है, आप समझ सकते हैं। सातवां प्रश्न क्या है, अनेकांतवाद राशि ब्रैकेट में आपका क्या है, स्यायवाद का सिद्धांत किस धर्म से संबंधित है? बौद्ध धर्म से, जैन धर्म से, ब्राह्मण धर्म से या शक्त धर्म से। तो सातवां जो प्रश्न है इनमें से आपका बी राइट आंसर हो जाएगा, जैन धर्म हो जाएगा सातवां का सही विकल्प। अगला देखते हैं क्या है, सारा क्वेश्चन जो इस संबंधित इंपॉर्टेंट है। आठवां देखिए, भगवत गीता सबसे महत्वपूर्ण उपदेशात्मक अंश है, किसका है? भगवत पुराण का, रामायण का, महाभारत का, देवी भागवत का। बताइए आठवां क्वेश्चन, इसका आंसर आप बताइएगा कैलकुलेट करके। तो इनमें से आपका सी हो जाएगा सही विकल्प, जो कि महाभारत का हो जाएगा राइट आंसर। उसके बाद प्रश्न देखिए क्या है, ख्वाजा कुतुबुद्दीन क्या है, जो ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी की मृत्यु कब हुई थी? 1235 ईस्वी में, 1265 ईस्वी में और तेरह तेरह सौ पच्चीस ईस्वी में, तेरह सौ छप्पन ईस्वी में। तो नाइन्थ नंबर जो प्रश्न है स्टूडेंट, इनमें से आपका ए हो जाएगा 1235 ईस्वी इज राइट आंसर, जो कि ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी इनकी मृत्यु जो हुई, काकी की जो उनकी मृत्यु हुई थी 1235 ईस्वी में हुई थी। चलिए देखते हैं अगला क्या है हमारा, सारा क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और तैयार करके लास्ट में हमें आंसर जरूर बताइएगा स्टूडेंट, आपके आंसर का हमें इंतजार रहता है। तो देखिए जो दस नंबर प्रश्न है, बासवन्ना के अनुयायी कहे जाते हैं, कौन कहे जाते हैं? तो इनमें से आपका जो लिंगायत हो जाएंगे, बिल्कुल सही ऑप्शन जिसका आपका सी हो जाएगा राइट आंसर। अगला देखते हैं क्या है, ग्यारह नंबर देखिए, ग्यारह नंबर प्रश्न क्या दिया हुआ है, महावीर स्वामी का जन्म हुआ था कितने ईस्वी में? तो इसका जो क्वेश्चन है, जो ये हमारा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, इसका आंसर हमने दे चुका है। जो ग्यारह नंबर प्रश्न है इसका हमने काफ़ी बार अपनी वीडियोज में इसका आंसर दिया है, जो कि और भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को बताया है। तो ग्यारह का आपका जो ए हो जाएगा राइट आंसर, ग्यारह नंबर प्रश्न का क्या हो जाएगा, पाँच सौ चालीस ईसा पूर्व इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद में देखिए अगला प्रश्न क्या दिया हुआ है, देखिए बारह नंबर देखिए, बुद्ध का क्या है, बुद्ध का महापरिनिर्वाण स्थल है कहाँ पर है? तो काफ़ी ज़्यादा ये क्वेश्चन है, इसका हमने एक पोल डाला था तो काफ़ी स्टूडेंट सही राइट आंसर दिया था। तो जो बारह नंबर है, बुद्ध का जो महापरिनिर्वाण स्थल है तो कहाँ पर स्थल है ये बताइए। तो बारह का सी आपका हो जाएगा, कुशीनगर हो जाएगा राइट आंसर, जो कि जो बुद्ध का महापरिनिर्वाण निवास कुशीनगर में ही स्थित है। अगला देखते हैं क्या, तेरह नंबर देखिए, देखिए सांची स्तूप निर्मित करवाया था, क्या है जो सांची स्तूप है ये निर्मित करवाया था, किसने करवाया था ये बताना है आपको।
तो बी हो जाएगा अशोक हो जाएंगे, जो कि सांची स्तूप निर्मित करवाया था अशोक ने। अगला देखते हैं क्या है, चौदह नंबर प्रश्न देखिए, विजयनगर की स्थापना कब की गई थी। ज़्यादा जानने के लिए आप video को रोक कर सकते हैं क्योंकि video काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इसको video को हम जल्दी जल्दी करा रहे हैं ताकि आपका समय बचे, क्योंकि तैयारी भी आपको करनी है, प्रिपरेशन भी काफ़ी हाई करनी है और आपका टारगेट है। यदि आपने अभी तक जो भी तैयारी की हुई इन क्वेश्चन से आप कंपेयर कर सकते हैं, यदि आपको आता है तो समझ लीजिए अच्छी बात है, नहीं आता है तो तैयार कर लीजिए। तो चौदह नंबर जो प्रश्न क्या है, विजयनगर की स्थापना कब की गई थी। तो हमने बताया था आपको जो मॉडल पेपर में उसको हमने बता दिया था। तो इनमें से आपका डी हो जाएगा, चौदहवीं शताब्दी में विजयनगर की स्थापना हुई थी। इसके दो लोगों ने किया था, किसने किया था, हरिहर और बुक्का ने, याद रखिएगा। तो चौदह का हमारा डी राइट आंसर हो जाएगा। पंद्रह नंबर देखिए स्टूडेंट प्रश्न क्या है, हम्पी को राष्ट्रीय महत्व क्या है, हम्पी को राष्ट्रीय महत्व के स्थल के रूप में मान्यता कब मिली। सत्रह सौ देखिए उन्नीस सौ तिहत्तर ईस्वी में, उन्नीस सौ चौहत्तर ईस्वी में, उन्नीस सौ पचहत्तर ईस्वी में या उन्नीस सौ छिहत्तर में। पंद्रह नंबर प्रश्न है, इनमें से आपका डी हो जाएगा, क्या हो जाएगा, उन्नीस सौ छिहत्तर राइट आंसर हो जाएगा, पंद्रह का डी राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखते हैं क्या है, सोलह नंबर प्रश्न देखिए, जहांगीर के शासनकाल में किस कला का चरमोत्कर्ष हुआ। क्या है, जो जहांगीर के शासनकाल में किस कला को क्या है चरमोत्कर्ष हुआ, मूर्ति कला को या स्थापत्य कला को या चित्रकला को या सुलेखन कला को। तो बताइए इनमें से आपका सी हो जाएगा, चित्रकला हो जाएगा राइट आंसर, जो कि इनमें से सोलह का सी राइट आंसर हो जाएगा। सारे क्वेश्चंस को आप मिला सकते हैं, आपकी बुक में ही सारा क्वेश्चंस मिल जाएगा। देखिए सत्रह नंबर प्रश्न क्या दिया हुआ है, बुलंद दरवाजा स्थित है, आगरा में स्थित है, दिल्ली में है, फतेहपुर सिकरी में है या लखनऊ में है। तो बुलंद दरवाजा की बात हो रही है यहाँ पर, तो इनमें से जो आपका क्या हो जाएगा राइट आंसर, सत्रह का सी हो जाएगा, फतेहपुर सिकरी हो जाएगा, जो कि बुलंद दरवाजा यहीं पर स्थित है। अगला देखते हैं क्या है अगला प्रश्न हमारा, देखिए अट्ठारह नंबर objective question देख सकते हैं, बाबर की मृत्यु कब हुई थी। जो बाबर है इसको जो मृत्यु हुई थी ये बेसिकली कब हुई थी, तो इनमें से आपका विकल्प हो जाएगा डी हो जाएगा, पंद्रह क्या है पंद्रह सौ तीस ईस्वी में बाबर की मृत्यु हुई थी। अगला देखते हैं क्या है, सारा क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और सारे को हम कवर करेंगे ताकि आपकी जो तैयारी है और भी बेटर हो पाए, और सारे क्वेश्चन को आप एक प्रकार से क्या टेस्ट के रूप में ले सकते हैं। हमने बताया आपको शुरुआत में ही कि सारे क्वेश्चन को टेस्ट के रूप में ले सकते हैं, तैयारी कीजिए, नहीं आता है तो इसको आप तैयार कर लीजिए, किताब में आपके दिया हुआ है। जितना ज़्यादा आप objective question करेंगे उतना ही आपके लिए हेल्पफुल होगा। मैं हर video में बताता हूँ, क्योंकि जो कॉपी की शुरुआत होती है आपकी objective question से ही शुरुआत होती है, वहीं से आपका एग्जामिनर जज कर लेता है कि कॉपी आपने किस प्रकार से लिखी है। कॉपी लिखने का तरीका क्या बच्चों को मालूम है, बच्चे जो कॉपी लिखा है क्या ये सही किस प्रकार से लिखा है, पॉइंट वाइज लिखा है, साफ़ सुथरा लिखा है, राइटिंग में लिखा है, तो ये सारा जो है कंपलसरी होता है, आपको ये सारी बातें ध्यान रखनी है। राइटिंग में लिखना है, देर में लिखे, राइटिंग में लिखे, जो भी लिखिए इंपॉर्टेंट लिखिए, साफ तथा सुथरा लिखिए।
यहीं पर एग्जामिनर फोकस करता है, वो काफ़ी अच्छे मार्क्स वो देता है। तो जो इनमें से आपका बुलंद दरवाज़ा किसने बनवाया था, उन्नीस नंबर जो प्रश्न है, बुलंद दरवाज़ा जो बेसिकली किसने बनवाया था, तो सी हो जाएगा, अकबर हो जाएंगे राइट आंसर, जो कि बुलंद दरवाज़ा इन्होंने बनवाया था और फतेहपुर सीकरी में स्थित है। देखिए बीस नंबर प्रश्न क्या है, पांचवी रिपोर्ट, पांचवी रिपोर्ट कब ब्रिटिश संसद में पेश की गई? अठारह सौ ग्यारह ईस्वी में, अठारह सौ बारह ईस्वी में, अठारह सौ तेरह ईस्वी में या अठारह सौ चौदह ईस्वी में। बीस नंबर प्रश्न स्टूडेंट, इनमें से आपका सी हो जाएगा, अठारह सौ तेरह ईस्वी राइट आंसर हो जाएगा, जो कि बीस नंबर का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए देखते हैं अगला क्या है। इक्कीस नंबर प्रश्न क्या है, दक्कन विद्रोह कब हुआ? काफ़ी ज़्यादा ये चर्चित क्वेश्चन है जो कि दक्कन विद्रोह है। इक्कीस नंबर प्रश्न कि जो दक्कन विद्रोह हुआ ये कब हुआ? अठारह सौ तिहत्तर ईस्वी में, अठारह सौ चौहत्तर ईस्वी में, अठारह सौ पचहत्तर ईस्वी में या अठारह सौ छिहत्तर ईस्वी में। इसी प्रकार से स्क्रीन पर आपको चार विकल्प के थ्रू इसका आंसर बताना रहेगा। तो जो इक्कीस नंबर प्रश्न इनमें से आपका सी हो जाएगा, अठारह सौ पचहत्तर ईस्वी राइट आंसर हो जाएगा, इक्कीस का सी सही विकल्प हो जाएगा। हम जैसा कि आपको बताते रहते हैं, ज़्यादा जानने के लिए आप क्वेश्चंस को क्या है रोक कर भी आप समझ सकते हैं कि इसका राइट आंसर सही है या नहीं सही है। पूरा आपको आंसर मिल जाएगा, नहीं तो आप गूगल पर भी सर्च कर सकते हैं। बाईस नंबर देखिए क्या है, रैयतवाड़ी व्यवस्था निम्न में कहाँ लागू की गई? बम्बई में, मद्रास में, असम में या ये सभी, यानी तीनों में। तो डी हो जाएगा आपका, क्या हो जाएगा, जो कि रैयतवाड़ी व्यवस्था लागू की गई बंदा जो बम्बई में भी, मद्रास में भी और असम में, ये तीनों में लागू की गई। बाईस नंबर का डी राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखते हैं हमारा क्या है, देखिए तेईस नंबर प्रश्न देखिए, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति किस शहर में प्रारंभ हुई? जो अट्ठावन सौ सत्तावन की क्रांति है सभी को पता होगा, हमने मॉडल पेपर में इसका बताया हुआ है। इनमें से जो आपका डी हो जाएगा, मेरठ हो जाएगा। अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह मेरठ से प्रारंभ हुआ। अगला देखते हैं क्या है, देखिए चौबीस नंबर प्रश्न देखिए, लखनऊ में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का नेतृत्व कौन कर रहा था? जो लखनऊ है अपना, लखनऊ क्या है, नवाबों का शहर, यहाँ पर नवाबों का शहर हो जाता है। तो देखिए लखनऊ में जो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का नेतृत्व कौन कर रहा था, तो बताइए, ये आप बताइए। इनमें से आपका डी हो जाएगा, बेगम हजरत महल हो जाएंगे, जो कि अठारह सौ सत्तावन का जो क्रांति है इसका नेतृत्व ये ही कर रही थी। अगला देखते हैं क्या है, देखिए पच्चीस नंबर प्रश्न देखिए, मई दस क्या है, ये देखिए पच्चीस नंबर क्वेश्चन है, मई दस अठारह सौ सत्तावन में सैनिकों ने खुला विद्रोह किया। क्या है, खुला विद्रोह किया कानपुर में, बैरकपुर में, मेरठ में या बरहमपुर में? बताइए, बताइए इसका आंसर बताइए, सारी को आप कैलकुलेट करती जाइएगा, लास्ट में जरूर बताइएगा। देखिए पच्चीस का जो सी हो जाएगा मेरठ हो जाएगा, बिल्कुल सही ऑप्शन इनमें से आपका, जो कि खुला विद्रोह किया मेरठ में। अगला देखते हैं छब्बीस नंबर प्रश्न देखिए, ए क्या है, a bunch of old letters क्या है, देखिए आप प्रश्न को पहले पढ़िए, ए पंच क्या है ऑफ ओल्ड लेटर्स का प्रकाशन किया जवाहरलाल नेहरू ने, जयप्रकाश नारायण ने, नरेंद्र देव ने, एन जी रंगा ने। बताइए स्टूडेंट इसका राइट आंसर छब्बीस नंबर का, तो इनमें से आपका ए हो जाएगा छब्बीस का, जवाहरलाल नेहरू इसका सही विकल्प हो जाएगा स्टूडेंट, याद रखिएगा छब्बीस का आपका ए सही विकल्प। अगला देखते हैं क्या है सारा, सत्ताईस नंबर प्रश्न देखिए, भारत छोड़ो आंदोलन कब आरंभ हुआ? इसको भी हमने काफ़ी बार बता चुका है, काफ़ी चर्चित ये क्वेश्चन है। तो जो भारत छोड़ो आंदोलन है ये कब प्रारंभ हुआ? अगस्त 1942 में, सितंबर 1942 में, अक्टूबर 1942 में या नवंबर 1942 में। तो इनमें से आपका ए हो जाएगा, अगस्त 1942 राइट आंसर हो जाएगा, जो कि भारत छोड़ो आंदोलन प्रारंभ हुआ। अगला देखते हैं क्या है हमारा प्रश्न। देखिए 28 नंबर प्रश्न आ चुका है स्क्रीन पर। प्रथम गोल मेज क्या है? जो प्रथम गोल मेज है, गोल मेज सम्मेलन कब आयोजित किया गया? 1930 ईस्वी में। देखिए चार विकल्प है, इनमें से बताना है। तो 28 का जो राइट आंसर हो जाएगा, हम सीधा राइट आंसर की ओर बढ़ते हैं, इनमें से आपका ए हो जाएगा 1930 ईस्वी हो जाएगा 28 नंबर का सही विकल्प। सारे प्रश्न को हम बताएंगे और आपकी भी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि आप जो सारा क्वेश्चन मैं बता रहा हूँ इसको आप तैयार कीजिए। यदि आपको क्वेश्चन का आंसर आता है तो, तो भी बताइए कि सर हमें इतना क्वेश्चन का आंसर पता था। 29 नंबर देखिए, महात्मा गांधी को किसने सर्वप्रथम राष्ट्रपिता क्या है कहकर संबोधित किया? किसने जो महात्मा गांधी को राष्ट्रपिता कहकर संबोधित किया? सुभाष चंद्र बोस हो जाएंगे राइट आंसर, इनमें से आपका ए। 30 नंबर प्रश्न देखिए, प्रथम पंचवर्षीय योजना किस वर्ष प्रारंभ हुई? प्रथम पंचवर्षीय योजना की बात हो रही तो चार विकल्प है ए बी सी डी के हिसाब से आप जोड़ लीजिए, इनमें से जो आपको आता है बताइए। तो बी आपका हो जाएगा उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी हो जाएगा, जो कि प्रथम पंचवर्षीय योजना प्रारंभ हुई, तीस का बी राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखते हैं क्या हमारा, देखिए सारा जो कोई जो भी क्वेश्चंस हम बता रहा हूँ, यदि कोई गलत है क्वेश्चंस के ऑप्शन तो बताइएगा सर कि आप क्वेश्चंस का आंसर आप गलत बता रहे हैं, तो उसको भी हम सुधार करेंगे, देखेंगे कि जो आप जो बता रहे हैं वो सही है या हम ही गलत हैं। तो इकतीस नंबर जो प्रश्न है, दी डिस्कवरी ऑफ इंडिया के लेखक थे, जो दी डिस्कवरी ऑफ इंडिया के लेखक हैं जवाहरलाल नेहरू हैं, महात्मा गांधी जी हैं, या मोतीलाल नेहरू हैं, या सरोजिनी नायडू जी हैं। इनमें से आपका ए हो जाएगा जवाहरलाल नेहरू, इसका सही विकल्प हो जाएगा। चलिए देखते हैं अगला, देखते हैं क्या है। बत्तीस नंबर पर देखिए स्क्रीन, स्क्रीन पर आपका आ चुका है। बहुविकल्पीय प्रश्न जितना ज़्यादा आप करे रहेंगे, आपकी किताब में भी दिया है, इसको देखने के बाद में अपनी किताब में भी देखिए, उसको भी आप हल कीजिए क्योंकि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बत्तीस नंबर में देखिए क्या है, ऐतिहासिक उद्देश्य प्रस्ताव का पेश किया गया। ऐतिहासिक उद्देश्य का जो प्रस्ताव है ये पेश किया गया, तो इनमें से आपका बी हो जाएगा तेरह सितंबर उन्नीस सौ छियालीस हो जाएगा सही विकल्प, जो कि बत्तीस का भी राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए क्या है, तैंतीस नंबर प्रश्न देखिए, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हुई थी दिल्ली में, कोलकाता में, मुंबई में, सूरत में। तैंतीस नंबर है, सी हो जाएगा आपका, मुंबई हो जाएगा राइट आंसर, जो कि तैंतीस का सी सही विकल्प हो जाएगा। अगला देखते हैं, सारे क्वेश्चन को मैं जल्दी जल्दी करा रहा हूँ ताकि आपका समय बचे और इस क्वेश्चन को तैयार कर लीजिए, क्योंकि बहुत ही कम समय बचा है आपके पेपर को देने के लिए। तो जितना ही आप चल तैयार कर लेंगे उतना ही आपके लिए अच्छा होगा। मैं आपको हर बार यही बताता हूँ। तो चौंतीस नंबर में क्या है, क्रिप्स मिशन कब भारत में आया? ये मॉडल पेपर में भी दिया हुआ, काफ़ी बार पूछा गया क्वेश्चन कि जो क्रिप्स मिशन है ये भारत कब आया।
तो इनमें से जो चौंतीस का बी हो जाएगा उन्नीस सौ बयालीस ईस्वी हो जाएगा, क्रिप्स मिशन भारत उन्नीस सौ बयालीस ईस्वी में आया था। तो हमारा चौंतीस नंबर भी प्रश्न हो गया। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न क्या हमारा है। देखिए पैंतीस नंबर प्रश्न देखिए, शालीमार बाग कहाँ स्थित है? जो शालीमार बाग है ये कहाँ पर स्थित है? दिल्ली में, आगरा में, लाहौर में या कश्मीर में? बताइए। जो इसका सही विकल्प क्या हो जाएगा स्टूडेंट? तो बताइए हमें जो पैंतीस नंबर प्रश्न है इसका राइट आंसर हो जाएगा, क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा, कश्मीर हो जाएगा, जो कि शालीमार जो बाग है ये कश्मीर में स्थित है। तो डी आपका सही विकल्प हो जाएगा। तो आज की इस video में बस इतना ही स्टूडेंट, पैंतीस सौ क्वेश्चन हमने बताया जो कि हिस्ट्री का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। तो thanks for watching this video. Like कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों से, भाई बहन जो भी आपके रिलेटिव हों जो आपके साथ में पढ़ रहे हैं उनको शेयर कीजिएगा वीडियो को, और कमेंट करके बताइएगा सारे क्वेश्चंस के आंसर को कि किस प्रकार से आपको वीडियो लगा, क्वेश्चन किस प्रकार से आपको सारा क्वेश्चन आता था या नहीं, तो आप बताइएगा हमें। इतना ही मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, पढ़ते रहिए, अच्छे से तैयारी आप लोग करते रहिए।